Subscribe to our channel and press the bell icon. प्रिय विद्यार्थी मित्रों, कक्षा दसवीं के पाँचवें पाठ Anokhe Rashtrapati, इसके तीसरे video में आप तमाम का स्वागत है। उम्मीद है पिछला video पसंद आया होगा। हमारे video पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं तीसरा भाग Anokhe Rashtrapati, जिसे महादेवी वर्मा ने लिखा है। ससुराल में उन्होंने बालिका वधू के रूप में पदार्पण किया था, यानी राजेंद्र बाबू की सहधर्मिणी यानी उनकी धर्मपत्नी जो है वो बालिका वधू थी। ससुराल से उन्हें बालिका वधू के रूप में वहाँ पर लाया गया था। संभ्रांत जमींदार परिवार की परंपरा के अनुसार उन्हें घंटों सिर नीचा करके एकासन बैठना पड़ता था। परिणामतः उनकी रीढ़ की हड्डी इस प्रकार झुक गई कि युवती होकर भी वे सीधी खड़ी नहीं हो पाती थी। यानी वो एक ज़मींदार परिवार से ताल्लुक़ रखती थी और उन्हें घूंघट में घंटों सर नीचे करके एक समान बैठना पड़ता था और इसी वजह से उनकी रीढ़ की हड्डी क्या हो गई थी, झुक गई थी। बालिकाओं के संबंध में राजेंद्र बाबू का स्पष्ट निर्देश था कि वे सामान्य बालिकाओं के समान बहुत सादगी और संयम से रहें। यानी राजेंद्र बाबू की जो पौत्रियाँ थी उन्हें एक स्पष्ट निर्देश दिया गया था कि वो सामान्य बालिकाओं की तरह सादगी और संयम से रहे। वे खादी के कपड़े पहनती थी जिन्हें वे स्वयं ही धो लेती थी। यानी ये किसके बारे में है? आ, उनके साबुन तेल आदि का व्यय भी सीमित था। कमरे की सफाई, झाड़ पोंछ, गुरुजनों की सेवा आदि भी उनके अध्ययन के आवश्यक अंग थे। यानी ये तमाम चीज़ें राजेंद्र बाबू ने बालिकाओं को पहले ही सिखाई थी कि वे शिक्षकों का और जितने उनके गुरुजन थे उनका आदर करें, सम्मान करें, कपड़े खुद धोए, कपड़े पहने और उन्हें बहुत ही सीमित अवस्था में चीज़ें मिली मिलती थी। कमरे की सफाई, झाड़ पोंछ खुद करना, गुरुजनों की सेवा करना, ये तमाम चीज़ें। उस समय स्वतंत्रता संघर्ष के सैनिकों का गंतव्य जेल ही रहता था। यानी ये तब की बात है जब स्वतंत्रता संग्राम यानी आज़ादी की लड़ाई चल रही थी और राजेंद्र बाबू ने स्वतंत्र संगता के संघर्ष के सैनिकों का जो उपभोग किया था, उपयोग किया था, वो क्या था? जेल था। और राजेंद्र बाबू भी जेल में रहते थे दूसरे स्वतंत्रता सेनानियों की तरह। अतः प्राय किसी की पत्नी, किसी की बहन, किसी की बेटी विद्यापीठ के छात्रावास में आ उपस्थित होती थी। यानी जितने भी स्वतंत्रता संघर्ष में यानी आज़ादी की लड़ाई में लड़ने वाले जितने भी स्वतंत्रता सेनानी थे, आज़ादी के लड़ने वाले थे, नेता लोग थे, तो किसी की पत्नी, किसी की बहन, किसी की बेटी विद्यापीठ के छात्रावास में आ जाती थी। देश स्वतंत्र होने के उपरांत उनमें से कुछ दिल्ली चली गई और कुछ विशेष योग्यता प्राप्त करने के लिए अंग्रेजी विद्यालयों में भर्ती हो गई। यानी जब भारत स्वतंत्र तो हुआ तो उसमें से कई सारी छात्राएं जो किसी की बहन, बी, बेटी, पत्नी, बीवी थी, वो कुछ दिल्ली चली गई और कुछ अपनी कुछ विशेष योग्यता बढ़ाने के लिए अंग्रेजी के विद्यालयों में जाकर भर्ती हो गई। केवल राजेंद्र बाबू अपवाद रहे, यानी राजेंद्र बाबू ने उस पर तवज्जो नहीं की। उनके भारत के प्रथम राष्ट्रपति हो जाने के उपरांत मुझे स्वयं उनकी पौत्रियों के संबंध में चिंता हुई। यानी राजेंद्र बाबू भारत के पहले प्रथम पहले राष्ट्रपति बने, तो राष्ट्रपति हो जाने के बाद उपरांत यानी बाद में आ, उनकी पौत्रियों की फ़िक्र महादेवी वर्मा ने रखी थी। चिंता यानी फ़िक्र। उनका स्पष्ट उत्तर मिला, महादेवी बहन दिल्ली मेरी नहीं है, राष्ट्रपति भवन मेरा नहीं है, अहंकार से मेरी पौत्रियों का दिमाग खराब ना हो जाए, तुम केवल इसकी चिंता करो। वे जैसे रहती आई है उसी प्रकार रहेंगी, कर्तव्य विलास नहीं, कर्म कर्म निष्ठा है। अब यहाँ पर क्या कहा कि राजेंद्र बाबू ने यहाँ पर महादेवी वर्मा को चेता दिया कि अगर उन्हें आ, किसी किसी किस्म की कोई बड़ा ज़्यादा बड़ाई देना नहीं है, क्योंकि अगर वो अगर वो राष्ट्रपति भवन में रहते हैं तो राष्ट्रपति भवन राजेंद्र बाबू का नहीं है और राष्ट्र का है। और अहंकार यानी गुरूर से पौत्रियों का दिमाग ख़तना ख़राब ना हो जाए, इसकी चिंता करने के लिए कहा। और कहा कर्तव्य विलास नहीं कर्म निष्ठा चाहिए। अब यहाँ पर बहुत ही आ, सरल अंदाज में यहाँ पर महादेवी वर्मा ने उनके दिए गए निर्देशों को बयान किया गया है कि वो अपने कर्तव्य का पालन करें और किसी किस्म की विलासी विलासिता की कोई बात उन्हें ना सिखाए, यानी कभी भी वो जहाँ जैसे रहना है वैसा ही रहे, कोई आनंद ना उठाए और काम के प्रति कर्मनिष्ठा यानी काम के प्रति वो निष्ठावान रहे और वो अपना जुड़ाव किसी भी नई चीज़ से ना रखे। उनकी सहधर्मिणी भी में भी इसी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं हुआ, यानी राजेंद्र बाबू की पत्नी भी उसी तरीके से रहने लगी। जब राष्ट्रपति भवन में उनके कमरे से संलग्न रसोई रसोई घर बन गया तब वे दिल्ली गई और अंततः तक स्वयं भोजन बनाकर सामान्य भारतीय गृहिणी के समान पति परिवार तथा परिजनों को खिलाने के उपरांत स्वयं अन्न ग्रहण करती थी।
अब देखिए, ये एक बहुत ही सा, सामान्य गृहिणी की तरह राजेंद्र बाबू की पत्नी ने अपना जीवन व्यतीत किया और जो राष्ट्रपति भवन में उनका जो कमरा था राष्ट्रपति के उसके साथ ही रसोई घर था और उस उस रसोई घर में राष्ट्रपति राजेंद्र बाबू की पत्नी वहाँ पर भोजन बनाया करती थी। एक आम गृहिणी की तरह वो पति की सेवा करती और परिजनों को खिलाने के बाद ही स्वयं अन्न ग्रहण करती थी, खाना खाती थी। उस विशाल भवन में यदि अपने अद्भुत अति आतिथ्य की बात ना कहूँ तो कथा अधूरी रह जाएगी। अब यहाँ पर क्या कहते हैं कि जो उस विशाल राष्ट्रपति भवन में जब महादेवी वर्मा गई थी तो वहाँ पर उन्हें अद्भुत अतिथि सत्कार का सामना करना पड़ा। बालिकाओं की दादी ने मुझे दिल्ली आने का विशेष निमंत्रण तो दिया, यानी बालिकाओं की जो दादी थी महादेवी वर्मा के, के स्वागत के लिए उन्हें पत्र लिखा, निमंत्रण भेजा और कहा कि साथ ही प्रयाग से सिरकी से बने एक दर्जन सूप लाने का भी आदेश दे दिया। यानी अब ये सूप क्या होता है? ये अनाज पछोरने, यानी पुराने ज़माने में अनाज साफ़ करने के लिए ये इस्तेमाल किए जाते थे। शायद आपने ना देखा हो, लेकिन ये आपके किसी घर में कोई बुज़ुर्ग होगा तो उनसे आप पूछ सकते हैं। ये अनाज को पसोरने का एक सिंक के जैसा बना एक साधन होता है, एक बर्तन होता है। और ये सिरकी क्या है? सिरकी ये सरकंडे की झाड़ियाँ होती है। आपने अक्सर देखा होगा जो झाड़ुआ वगैरह रहती है उसमें भी सरकंडे इस्तेमाल किए जाते हैं। अब ये पछोरना क्या है? पछोरना यानी उसे साफ़ करना। उन्होंने बार बार आग्रह किया कि मैं उनके लिए इतना कष्ट अवश्य उठाऊं, क्योंकि फट फटकने पछोरने के लिए सिरकी के सूप बहुत अच्छे होते हैं, पर कोई उन्हें लाने वाला ही नहीं मिलता। यानी पछोरना यानी उसमें जो छिलके वगैरह होते हैं उसे साफ़ करने के लिए, फटकाने के लिए सूप बहुत अच्छे होते हैं। ये देखिए, एक राष्ट्रपति की पत्नी एक बहुत ही मामूली चीज़ का के बारे में बात कर रही है। प्रथम श्रेणी के डिब्बे में बारह सूपों के टांगने पर जो दृश्य उपस्थित हुआ उससे भी अधिक विचित्र दृश्य तब प्रत्यक्ष हुआ जब राष्ट्रपति भवन से आई बड़ी कार पर ये उपहार लादा गया। यानी जब वो फर्स्ट क्लास के डब्बे में बैठकर जाने लगी तो ले जाने के लिए कोई साधन नहीं था, तो उन्होंने क्या किया, उसे रेल रेल के डिब्बे में टांग दिया। और टांगने के बाद में क्या किया, वो दृश्य ऐसा लग रहा था कि बस एक अजीब विहंगम दृश्य बता रहा था।
और जब उससे भी विचित्र दृश्य कब हुआ, जब बड़ी सी गाड़ी उन्हें लेने के लिए रेलवे स्टेशन पे आई और वहाँ पर वो रे जो राष्ट्रपति भवन से आई बड़ी कार पर ये उपहार को ऊपर की तरफ लादा गया। राष्ट्रपति भवन के हर द्वार पर सलाम ठोकने वाले सिपाहियों की आंखें विस्मय से खुली रह गई। यानी राष्ट्रपति भवन के जितने सिपाही थे वो ये सूप और गाड़ी पर लदे हुए सूपों को देखकर वो परेशान हो गए थे, ये क्या मामला है। ऐसी भेंट लेकर कोई अतिथि ना कभी वहाँ पहुँचा था ना पहुँचेगा। पर भवन की तत्कालीन स्वामिनी ने मुझे अंक में भर लिया। यानी ये उस वक्त की स्वामिनी थी, राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति की पत्नी थी, और उन्होंने जब भी पहचान लिया कि जो सूप है वो उन्हीं के लिए लाया जाता है। और स्वामिनी किसे कहेंगे? मालकिन को कहेंगे। और विस्मय, विस्मय यानी आशा, आश्चर्य हो जाना। उपहार किसे कहते हैं? उपहार यानी जो गिफ्ट होता है, भेंट होती है, सौगात होती है, तोहफा होता है, उसे कहते हैं। राजेंद्र बाबू तथा उनकी सहधर्मिणी सप्ताह में एक दिन अन्न ग्रहण नहीं करते थे। यानी उनका ये तरीक़ेकार था कि सप्ताह में एक हफ्ते में एक दिन वो क्या करते थे, भोजन नहीं खाते थे। संयोग से मैं उनके उपवास के दिन ही पहुंची थी। यानी जिस दिन वो उपवास रखती थी उसी दिन आ, महादेवी वर्मा पहुंच गई। अतः उनकी ये जिज्ञासा स्वाभाविक स्वाभाविक थी कि मैं कैसा भोजन पसंद करूंगी। अब उन्होंने क्या किया, राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति की पत्नी ने ये उनको जिज्ञासा हुई या तजस्सुस हुआ कि महादेवी वर्मा कैसा भोजन खाना पसंद करेगी। उपवास में भी अतिथि का साथ देना उचित समझकर मैंने निरन्न भोजन की ही इच्छा प्रकट की। यानी महादेवी वर्मा चूँकि उपवास से थी, राष्ट्रपति की पत्नी उपवास से थी, तो महादेवी वर्मा ने चाहा कि वो भी वैसा ही निरन्न यानी अनाज रहित, अनाज रहित जो जीवन है, जेवा भोजन है, उसे वो ग्रहण कर लेगी, उसे खा लेगी, वो चलेगा उन्हें। फलाहार के साथ उत्तम खाद्य पदार्थों की कल्पना स्वाभाविक रहती है। यानी फलों के साथ में फल आहार यानी फलों का आहार और उसके साथ उत्तम खाद्य पदार्थ यानी कि अच्छे खाद्य करने की चीज़ें, उसकी कल्पना स्वाभाविक रहती है। सामान्यतः हमारा उपवास अन्य दिनों के भोजन की अपेक्षा अधिक व्यवसाध्य हो जाता है, क्योंकि उस दिन हम भांति भांति के फल, मेवे, मिष्ठान्न आदि एकत्र कर लेते हैं।
अब यहाँ पर महादेवी वर्मा का जो बयान करने का तात्पर्य है वो ये बयान करती है कि उपवास के दिन चूँकि हम खाना का पहले ग्रहण नहीं करते, लेकिन उपवास की वजह से अच्छा खाना बन जाता है, तो वो भांति भांति की मिठाइयाँ, मिष्टान्न, मेवे और अलग अलग फल वो ग्रहण करते हैं और एक साथ खाते हैं। मुझे आज भी ये वो संध्या नहीं भूलती जब भारत के प्रथम राष्ट्रपति को मैंने सामान्य आसन पर बैठकर दिन भर के उपवास के उपरांत केवल कुछ उबले आलू खाकर पारायण करते देखा। यानी प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र बाबू संध्या यानी शाम के समय जब दिन भर के उपवास के उपरांत यानी बाद में उबले आलू खाकर क्या कर रहे थे, वो संपूर्णता होने का पारायण यानी संपूर्णता होने का ऐलान कर रहे थे। मुझे भी वही खाते देखकर उनकी दृष्टि में संतोष और ओठों पर बालकों जैसी सरल हंसी छलक उठी। यानी महादेवी वर्मा ने जो जो भोजन राष्ट्रपति कर रहे थे वही भोजन वो, वो भी कर रही थी। ये देखकर उन्हें संतोष मिला यानी उन्हें सुकून मिला और वो अपनी मुस्कुराहट रोक नहीं पाए। जीवन मूल्यों की परख करने वाला वाली दृष्टि के कारण उन्हें देश रत्न की उपाधि मिली और मन की सरल स्वच्छता ने उन्हें अजात शत्रु बना दिया। यानी जीवन के जो मूल्य है, खतरे हैं, उनके वैल्यूज़ है, उसकी वजह से उन्हें देश रत्न कहा गया और उनका जो सरल स्वभाव था उसकी वजह से वो अजात शत्रु बन गए। अजात शत्रु यानी जिसका कोई शत्रु नहीं होता। अनेक बार प्रश्न उठता है, क्या वो सांच टूट गया जिसमें वो सांचा टूट गया जिसमें ऐसे कठिन कोमल चरित्र ढलते थे। यानी ये Anokhe Rashtrapati के लिए एक बहुत ही अच्छी उपलब्धि है। ऐसे वाक्य उनके लिए कहे गए हैं, क्या वो सांचा टूट गया जिसमें ऐसे कठिन कोमल चरित्र ढलते थे। सांचा टूट जाना यानी जिसमें किसी चीज़ की बनावट करते हैं उसे सांचा कहते हैं, और कठिन यानी बहुत ही मुश्किल, अब कोमल यानी बहुत ही नर्म, चरित्र यानी किरदार के लोग ढलते हैं। ये संस्मरण राजेंद्र बाबू से लिया गया है। आपको ये संस्मरण पसंद आया होगा। चलिए कुछ यहाँ पर शब्द संसार के देख लेते हैं। भुकटी स्त्री यानी स्त्रीलिंग के ये भाव, ठुड्डी ये ठूड़ी को कहते हैं, रोमिल यानी रोएदार, निर्देश सूचना, सिरकी यानी सरकंडे का या सराई का, पचोरना अनाज सूप में रख कर फटका कर साफ करना, निरन्न निराहार अन्न रहित, व्यवसाध्य यानी महंगा, मुहावरे आंखें खुली रहना, आश्चर्यचकित होना, अंक में भरना, गले लगाना। ये आपको पसंद आया होगा। अगले video में प्रश्न उत्तर के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए गुड बाय।